साथियों नमस्कार। सऊदी अरब और यूएई के नेतृत्व वाले अलायंस और यमन के हुथी विद्रोहियों के बीच चार साल से चल रहे युद्ध की अब समाप्ति की संभावनाएँ जताई जा रही हैं। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल के अकॉर्डिंग अमेरिका और यमन के हुथी विद्रोहियों के बीच सीधी बातचीत ओमान देश में शुरू होने वाली है। अखबार ने यह भी दावा किया कि अमेरिका की तरफ से बातचीत का नेतृत्व वेटरन डिप्लोमेट क्रिस्टोफर हेंजल करेंगे। अखबार के अकॉर्डिंग अमेरिका द्वारा सऊदी अरब पे भी दबाव डाला जा रहा है कि सऊदी अरब यमन के हुथी विद्रोहियों से सीधी बातचीत करे और चार साल से चले आ रहे इस युद्ध को समाप्त किया जाए। इस समय US थिंक टैंक्स में दो ओपिनियन हैं। पहला ओपिनियन ये है कि यमन के हुथी विद्रोहियों को फॉरेन टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन घोषित किया जाए और उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाए। दूसरा ओपिनियन ये है कि यमन के हुथी विद्रोहियों से बातचीत की जाए। इससे पहले 2015 में भी अमरीकी होस्टेजेस को छुड़ाने के लिए अमेरिका के एक्सपर्ट्स ने हुथी विद्रोहियों के प्रतिनिधियों से बातचीत की थी। इसके अलावा 2018 में स्वीडन में शांति वार्ता के संबंध में भी अमरीकी एक्सपर्ट्स ने हुथी विद्रोहियों के प्रतिनिधियों से बातचीत की थी। 2015 में हुथी विद्रोहियों द्वारा यमन की राजधानी सना पर कब्जा कर लिया गया था और यमन के राष्ट्रपति मंसूर अल हादी यमन छोड़ के Saudi Arabia भाग गए थे। उसके बाद सऊदी अरब ने कहा था कि हुथी विद्रोहियों के पीछे ईरान का हाथ है और उसके बाद सऊदी अरब और यूएई के नेतृत्व में 40 से अधिक इस्लामिक देशों ने यमन के ऊपर हमला कर दिया था और वो युद्ध अब तक चला आ रहा है। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम नाम के एनजीओ के अनुसार उसने पिछले एक महीने में एक करोड़ से अधिक यमनी नागरिकों को खाना मुहैया कराया है। बहुत सारे थिंक टैंक्स और इंडिपेंडेंट एनजीओ का कहना है कि इस युद्ध में अब तक नब्बे हज़ार से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है। लाखों लोग इस युद्ध की वजह से बेघर हुए हैं और करोड़ों लोग भुखमरी का शिकार हुए हैं। यूनाइटेड नेशन द्वारा बार बार ये चेतावनी दी जा रही है कि इस युद्ध की वजह से बड़े पैमाने पे यमन में भुखमरी फैल रही है। अमरीकी कांग्रेस ने भी सऊदी अरब और यूएई के इस अभियान का विरोध किया है। कुछ समय पहले US कांग्रेस द्वारा एक प्रस्ताव पेश किया गया था जिसमें सऊदी अरब और यूएई के नेतृत्व वाले इस अभियान की तीखी आलोचना की गई थी, लेकिन उसके बाद राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने उस प्रस्ताव के ऊपर वीटो लगा के उस प्रस्ताव को कैंसिल कर दिया था। अब एक महीने पहले ये भी खबरें आई थी कि सऊदी अरब और यूएई के नेतृत्व में चल रहे इस अभियान से यूएई ने अपनी फौजें वापस खींच ली थी। उन्होंने अपने टैंक, लड़ाकू हेलीकॉप्टर यमन के अदन शहर से वापस हटा लिए थे। तो कुछ विशेषज्ञों का ये भी दावा था कि इस अलायंस में अब फूट पड़ने लग गई है और जो इस अलायंस का मेन नेतृत्व कर रहे थे सऊदी अरब और यूएई, उनमें भी आपस में अनबन चल रही है।
इसके अलावा हुथी विद्रोहियों द्वारा सऊदी अरब के जीजान शहर में मिसाइलों और ड्रोन से बार बार हमले किए गए। जीजान शहर के एयरपोर्ट को भी हुथी विद्रोहियों द्वारा निशाना बनाया गया। इस समय सऊदी अरब के डेप्यूटी डिफेंस मिनिस्टर और deputy crown prince Mohammed bin Salman के छोटे भाई प्रिंस खालिद बिन सलमान अमेरिका के दौरे पे हैं और एक्सपर्ट्स का ये कहना है, बहुत सारे पत्रकारों का ये कहना है कि प्रिंस खालिद बिन सलमान की मुलाकात अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पॉम्पियो से होगी और माइक पॉम्पियो इस बात पे जोर देंगे कि सऊदी अरब इस युद्ध को समाप्त करे और सऊदी अरब बातचीत के जरिए सारे मुद्दे सुलझाए। कुछ समय पहले हुथी विद्रोहियों ने अपना एक एम्बेसडर ईरान में भी अपॉइंट किया था और इस समय हुथी विद्रोहियों के ग्रुप में भी इस मुद्दे पर मतभेद हैं कि क्या अमेरिका और सऊदी अरब से बातचीत की जानी चाहिए या नहीं की जानी चाहिए। एक ग्रुप का ये कहना है कि अमेरिका और सऊदी अरब से बातचीत होनी चाहिए, तो दूसरे ग्रुप का ये कहना है कि ये युद्ध ऐसे का ऐसा ही चलते रहना चाहिए और अमेरिका और सऊदी अरब से किसी भी तरह की बातचीत नहीं की जानी चाहिए। एक्सपर्ट्स का, खासकर वेस्टर्न एक्सपर्ट्स का भी ये कहना है कि अगर अमेरिका हुथी विद्रोहियों के साथ सीधी बातचीत करता है तो जो डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसी है कि ईरान पे मैक्सिमम प्रेशर बनाया जाए, उस मैक्सिमम प्रेशर की टैक्टिक को भी एक बड़ा धक्का लगेगा। ये बहुत सारे विशेषज्ञों का कहना है। जब से ये युद्ध शुरू हुआ उसी समय से सऊदी अरब और यूएई द्वारा ये आरोप लगाए गए कि जिन मिसाइलों का इस्तेमाल हुथी विद्रोहियों द्वारा किया जा रहा है वो सभी मिसाइलें हुथी विद्रोहियों को ईरान द्वारा सप्लाई की गई हैं, जबकि ईरान का ये कहना है कि उसका हुथी विद्रोहियों से कोई लेना देना नहीं है और वो किसी भी तरह के हथियार हुथी विद्रोहियों को सप्लाई नहीं कर रहा है। इस पूरे चार साल से चले इस अभियान के दौरान सऊदी अरब और यूएई की सेनाओं पे भी गंभीर सवाल बार बार खड़े हुए हैं, क्योंकि उन पे आरोप लगा है कि उन्होंने गलत तरीके से सिविलियन एरियाज पे भी बमबारी की, जिसमें सैकड़ों निर्दोष लोग मारे गए। यूनाइटेड नेशन का व अन्य ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन का ये कहना है कि इस युद्ध में दोनों तरफ से बड़े पैमाने पे ह्यूमन राइट्स का वायलेशन किया गया। इस युद्ध में अब तक न तो किसी की जीत हुई है, न ही किसी की हार हुई है, लेकिन एक बात तो ये तय है और एक ये बात बिल्कुल निश्चित है कि इस युद्ध में अगर अब तक किसी की हार हुई है तो वो यमन के नागरिक हैं, क्योंकि करोड़ों लोग यमन के बेघर हो गए हैं, भुखमरी का शिकार हो रहे हैं, उनको खाने को नहीं मिल रहा है। मलेरिया, हैजा जैसी बीमारियां बड़े पैमाने पे यमन में फैली हुई हैं और बार-बार यूनाइटेड नेशन द्वारा इस विषय को लेके खतरे की घंटी बजाई जा रही है। तो अब ये उम्मीद की जा सकती है कि अब निकट भविष्य में अमेरिका, हूथी विद्रोहियों और सऊदी अरब व यूएई के बीच सीधी वार्ता होगी और चार साल से चले आ रहे इस युद्ध की समाप्ति होगी।
तो साथियों, आज हमने आपको बताया कि एक ये सीक्रेट टॉक्स अमेरिका और यमन के हुथी विद्रोहियों के बीच शुरू होने वाली है और अमेरिका द्वारा सऊदी अरब व यूएई पे भी दबाव डाला जा रहा है कि सऊदी अरब और यूएई भी इस बातचीत का हिस्सा बने। एक बात तो तय है कि अगर अमेरिका ये निश्चय कर लेगा कि उसे यमन के हुथी विद्रोहियों के साथ बातचीत करनी है तो यूएई व सऊदी अरब तो निश्चित तौर पे इस बातचीत में शामिल होंगे, क्योंकि सऊदी अरब व यूएई अमेरिका की अनुमति के बिना कोई भी निर्णय नहीं लेते हैं। तो अगर अमेरिका द्वारा गंभीरता से बातचीत की कोशिश की गई तो निश्चित रूप से यूएई व सऊदी अरब भी इस बातचीत में शामिल होंगे। साथियों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे, वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपने हमें सुना, उसके लिए शुक्रिया।